यह देखे दोस्तों बहुत ही सुन्दर नकाशी पत्खर के अंदर उस समय के लोगों पर इतना टाइम होता था ना उस समय वर्टसप होता था ना उस समय पेस्बूक होती थी तो लोगों पर यह सब काम करने के लिए बारिक-बारिक काम करने के टाइम हुआ करता था आपके टाइम पर यह सब मुम्किन नहीं है यह देखिए यह भी पूरा पत्थर ही है इस तरी की सब डिजाइन दिया गया पत्रों को की आप फोस पर जाएं कि यह सब बनाया कैसे क्या है यह देखिए यह लोग फोटो खिंचते वे यहां पर आप अब शेक भाई पोज देते वें बहुत ही शांदार पोज हम आपको दिखाते हैं अभी शेक किस पुद्विंए खड़े हैं यह देखिए यह दोना भाई-भाई एक स्मॉल एक लार्च अचे दीकि ही शांदार न जारा शांदार न कासिंग की दीकि सुन्दर सुन्दर और यह सामने दरवार जहां पर कि शाजा का कोट था यह यहां पर माम राजनेतिक और इकोनॉमिक्स रिलेटेड जो भी फैसले थे अर्थ प्योस्ताव कैसे सुधारा जाए कहां पर क्या काम किया जाए यह सब काम यहीं पर डिसकस होते थे और उनके पास एक महियुसिंग आसन भी होता था यूँ मैंने आपको थोड़ी दिखाया वह ऐसी एक जश्ट जोग था आप उसको जाला सी इसनाल है महियुसिंग आसन खाती सिंदर हो और हम जैसे लोग शाहिद उसको कभी देख भी ना पाएं इसको की हकिकत है हम भारत के आपसी जो रंजीशे हैं या पर जलते भारती क्या पूरी दुनिया जलती एक दुसरे से यह चीजे हर जगया सानी कि भारत में यह भारत तो क्रिटिसाइज मत करों कि हां भारती बेकाश है देश है हर जगये के लोग एक दूसरे से लड़ते जगड़ते हैं और भारती तो फिर भी बहुत प्यार से रहते हैं अनिकता में एकता है लेकिन और जगे बहुत ही बुरा हाल है तो किनी उनी बज़ाओं से इपनी लंबी स्टोरी तो हम आपको बता नहीं सकते महिर सिंगासन की व महान चोर नादिर्शा उसको चुड़ा के ले गए थे पिकॉग थ्रॉन भी ले गए थे और साथ में कोविनुर हीरा भी ले गए थे और मैं मापीछ होंगा में इत्यासकार नहीं हूं अगर कुछ चीज़े गलत बोल दूं उपर नीचे बोल दूं तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि यहां आप नहीं चीज़ गलत बोली है हम उसको सीखेंगे और अगली बार उपलती नहीं करेंगे देखें बहुत ही सुंदर सुंदर बालिकाएं यहां पर घुमने आई है दिल लीदी चोरियों दी एक खास बात है तीन चार बॉइफ्रेंड यह भी आम बात है यह दिखिए यह है वो खक्स जहांपर पैसले लिये जाते थे दिल्ली दरवार तो नहीं है यह दिल्ली दरव दरवार कहा जाता था तो मुझे नहीं पता आपने पिक्चरों में देखा होगा शायर इस जगए को यहां पर शूटिंग की जाती है कभी कभार इदे के सामने यहां बैठे कर बैठा करते थे हमारे महान शाषक जिनों ने भारत में ताज मेल बनाया लाल किला बनाया इतनी मश्यूर मश्यूर इमारत हैं बनाई शायद कुतुमिनार तो इल्टुत मिस्ते बनाई थी उसने साजान कोई रोल नहीं था यह है उनका महान सिंगार्सन जो शायद अभी धूब की बाई से दिख भी नहीं रहा है कि भी शीशे में रिफ्लेक्शन आ रही है तो मैं आपको साइड से दिखाना चाहूंगा कि यह कितना सुन्दर है इंसानी बहुत सुन्दर है अगर थोड़ी बॉड़ी बगरा बना ले तो बहुत ही सुन्दर हो जाएंगे पर देखिए बहुत से जहां बना एक केस आया है तो केस क्या है quem भूए बेरोजगारी भारत पर पर बेरोजगारी बहुत जारा हो चुकी है बहुत कि बेरोजगार हैं हम भी फिलाल बेरोजगार है तो और यह देखिए अंग्रेज लोग इनों ही लोगों ने शाषन किया था हमारे देश पे यही तो ऐसे ही लोग थे वो जो आये थे शाषन करके चले गए बहुत कुछ लूटा उन्होंने लेकिन भारत में इतना कुछ है कि ऐसे अगर सो देश और भी लूट के चले जाए तब यहां पर राजा बेठा करतेते हैं और लोग लोक चै hopping कि महराज-णा करते थे कि कि महाराज इतियास में नाम दिया गया है इतियास में वोसude समय नाम दिया जाता था दिवान एंहां एक जगे थि दीवान इस екहास जहांपर only वरिश्ट लोग जो राजगराने से क्यूंते से रिलेटेड थे या कुछ मतलब राजगराने से जो बात होती थी वह हो पाली जाती थी वहें हैं दिवाने आम यह अपर लोग खड़े ओती जंता खड़ी थी जिस ? किनके वी कोई समस्या है या प्रॉब्लम्स होती थी जो भी उनका कुछ रहता था या आपसे लड़ाई वगयरा तो महाराज सामने होते थे वो इनकी दुवाई सुनते थे उनकी गुवारे सुनते थे और फिर अपना ने जहां भी उन्हें लगता था कि यह सई है वो ने पता नहीं यह क्यों बनाया गया है हवा के लिए या किस चीज के लिए बनाया गया लेकिन जहां तर मुझे लगता ही एक जोस्ट ही है बहुत ही सुन्दर इमारत इसके पिलर्स देखिए यह स्तंब जो आज तो क्या उमीद करते हैं कि आज से 500 साल बाद भी ऐसा ही दिखेगा अगर इसकी थोड़ी सरकास निवेदन करना चाहूंगो इसकी थोड़ी सफाई की जाएं दुलवाओ इसे चमकाओ दुबारे क्योंकि यह काली पड़ रही है दिवारे